राधे कृष्णा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इस बार मेरा दिवाली का vlog भी नहीं आया और मैं बिल्कुल व्लॉगिंग नहीं कर पाई क्योंकि बिल्कुल टाइम ही नहीं मिला था मुझे घर के कामों में। आपको तो पता ही है मैं अकेली हूँ घर में और काफ़ी काम हो जाते हैं मुझे, तो इसी वजह से मैं व्लॉगिंग नहीं कर पाई। और आज मेरा vlog आएगा शायद से, आज नहीं तो कल। तो उम्मीद है आप लोगों की सबकी दिवाली काफ़ी अच्छे से मनी होगी और मेरी भी दिवाली अच्छे से मन गई, लेकिन बस व्लॉगिंग नहीं हो पाई। तो अभी मुझे घर के काम करने हैं। अभी चाय नाश्ता हो गया है, पीहू दादी के यहाँ गई हुई है, सोनू क्लास गया हुआ है अपनी ट्यूशन क्लास, और मैं अभी कर रही हूँ घर की सफाई। तो अभी घर की सफाई कर लेती हूँ, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो काफ़ी थोड़ा बहुत फैला हुआ है, वैसे तो मैंने सफाई कर ही ली और काफ़ी मैंने घर में चेंजिंग भी कर दी है। ऊपर वाला पलंग वगैरह सब मैंने हटा दिए हैं क्योंकि आपको पता है कितने ख़राब हो रहे थे, और मैंने सब अच्छे से सेट कर दिया है। तो मैं मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद। और प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को लाइक करनी है। तो फ्रेंड्स, ये अंदर वाले रूम का पलंग था जो डबल बेड है ना वही, तो इन्हें अलग-अलग करके रख दिया है, इन्हें ठीक कर लिया है। वैसे आपने पिछले vlog अगर मेरे देखे होंगे तो उसमें मैंने वीडियो डाला था किस तरीके से हम लोगों ने पलंग ठीक किए हैं। तो अभी मैंने अलग-अलग कर दिए दोनों, एक इस साइड रख दिया है आगे वाले रूम में, बैठक रूम में, और एक फ्रिज के पास रख दिया है पलंग, क्योंकि रूम में मैंने ऊपर वाले रूम से पलंग नीचे कर दिया है, जो नीचे वाले रूम में रख दिया है, और जो नीचे वाले रूम का पलंग था वो मैंने अलग-अलग कर दिया है। तो बस यहाँ की साफ़ सफाई मेरी हो गई है। तो मैं अभी झाड़ू पोछा कर लेती हूँ क्योंकि काफ़ी मतलब टाइम लगता है सफाई करने में, आपको तो पता ही था बड़ा घर है तो सफाई करने में मुझे काफ़ी टाइम लग जाता है। और बस यहाँ की डस्टिंग वगैरह मेरी सारी टोटल हो चुकी है, बस अब मैं झाड़ू पोछा कर लूँगी मैं। तो फ्रेंड्स, ये पीछे वाली गैलरी है और मैंने इसे ज़्यादा दिखाई नहीं है आपको। यहाँ पर पेड़ पौधे काफ़ी हो रहे थे और अभी दिवाली पे यहाँ की भी सफाई हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अभी मेरा टोटली काम हो गया है, डस्टिंग वगैरह मैंने कर ली। काफ़ी टाइम लगता है मुझे घर की साफ़ सफाई करने में क्योंकि आपको पता ही है कितना आगे पीछे सब दूर सफाई करनी पड़ती है। तो झाड़ू पोछा भी मैंने कर लिया है, तो ये सिर्फ नहाना है। तो अभी मैंने पानी रख दिया है और थोड़ी देर जब तक पानी गर्म होगा जब तक मैं थोड़ा आराम कर लेती हूँ।
थकान भी हो गई है इतनी साफ़ सफाई करके। और अभी मुझे बनाना है खाना, तो वो खाना तो मैं नहाने के बाद बनाती हूँ। तो मैं मिलती हूँ आपसे नहाने के बाद। और प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में, अभी नहा लिया है मैंने और मैं यहाँ पर बना रही हूँ बेसन गट्टे की सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पर बेसन लिया है और बेसन में थोड़ी सी मैंने अजवाइन डाल दी है, जो पेट के लिए काफ़ी अच्छी होती है। जब बेसन की कुछ भी चीज़ बनाती हूँ ना मैं, तो फिर मैं डालती हूँ उसमें अजवाइन। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया डाल दिया है और अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और ऊपर से थोड़ा सा तेल भी डाल दूँगी और आप चाहें तो इसमें हींग भी डाल सकते हैं। और बस अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। जो भी मिर्ची मसाले हैं ना, बेसन में अच्छे से मिला लेना है। और जब ये अच्छे से मिला लेंगे हम तो फिर इसमें थोड़ा सा हम तेल डालेंगे, ज़्यादा भी नहीं डालूँगी, थोड़ा सा ही डालूँगी तेल। तो बस यहाँ पर मैंने देख लीजिए थोड़ा सा तेल डाल दिया है, एक चम्मच के, छोटी एक चम्मच के करीब ही डाला है तेल। और इसे अच्छे से मिला लूँगी। तो मैं इस मतलब ये जो बेसन गट्टे बना रही हूँ ना, ये एकदम सिंपल तरीका है और ये एकदम सॉफ्ट से बनते हैं। ज़्यादा मतलब मैं ना इन्हें फ्राई करूँगी गट्टों को, कुछ नहीं, सिर्फ इन्हें उबालूँगी मैं और कुछ भी नहीं फ्राई वगैरह करूँगी, सिंपल तरीके से बनाऊँगी और हम लोगों को ऐसे ही अच्छे लगते हैं। तो आप भी देख लीजिए मैं किस तरीके से बनाती हूँ। तो ये मैंने अच्छे से मिला लिए हैं और अभी मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको आटे की तरह हम इसे लगा लेंगे। इसे ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखूँगी और ज़्यादा इसे हार्ड भी नहीं रखना है। एकदम जिस तरीके से हम आटा लगाते हैं बस वैसे ही मैं इसे लगा कर रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। तो बस ये दो मिनट भी नहीं लगते हैं इसे सेट होने में फ्रेंड्स। तो ये हो गया है, अब मैं बस इसकी लोइयाँ बना लूँगी। तो राइट साइड जितना भी एक्स्ट्रा बेसन है वो भी अच्छे से छुड़ा लूँगी। तेल इसीलिए मैंने डाला था ताकि हाथ में ये चिपके नहीं, तो तेल डालने से ये हाथ में चिपकता नहीं है। तो यहाँ पर लोइयाँ बन गई है और यहाँ पर पानी भी उबल रहा है। थोड़ा सा तेल डाल दूँगी ताकि आपस में जो बेसन गट्टे हैं वो चिपकेंगे नहीं। तो बस यहाँ पर उबाल आ गया है और ये सब डाल देती हूँ गट्टे सारे। उसे हमें कम से कम पंद्रह मिनट के लिए उबालने हैं ताकि अच्छे से उबल जाए, हमें तलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये अच्छे से उबल जाएंगे तो। और जब तक गट्टे उबल रहे जब तक मैं ग्रेवी तैयार कर लेती हूँ।
तो ये देख लीजिए फ्रेंड्स, इन्हें मैं एक बार देख लेती हूँ क्योंकि इन्हें देखना पड़ता है, नहीं तो ये नीचे से चिपकने लग जाएंगे। तो ये अच्छे, काफ़ी अच्छे से फूल रहे हैं वो, जब पक जाते हैं ना तो अच्छे फूल जाते हैं। और यहाँ पर मेरी जो भी अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार हो चुका है और यहाँ पर मैं अब थोड़ा सा एक चम्मच के करीब तेल डाल दिया है मैंने। थोड़ा सा आधी चम्मच के करीब यहाँ पर जीरा डाल रही हूँ और जीरा थोड़ा सा भुन जाता है तो फिर हम यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसमें मैंने अदरक लहसुन और हरा धनिया टमाटर सब एक साथ मैंने ग्रेवी तैयार कर ली है सबकी एक साथ। और ये ग्रीन इसलिए लग रहा है क्योंकि इसमें हरा धनिया डाला हुआ है। तो यहाँ पर गट्टे भी अच्छे से उबल गए हैं, गट्टे के हमें खूब अच्छे से उबालना है और ग्रेवी को भी हमें पाँच से दस मिनट तक अच्छे से भूनना है। तो फ्रेंड्स ये अच्छे से भून गई है ग्रेवी और अब मैं इसमें सूखे मसाले ऐड कर दूंगी। तो मैं यहाँ पर अपने टेस्ट के हिसाब से सूखे मसाले डाल रही हूँ। तो यहाँ पर आप भी अपने टेस्ट के हिसाब से सूखे मसाले डाल सकते हैं। तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक डाल दिया है मैंने। और गर्म मसाला ऊपर से डालूँगी तो वो बाद में डालना है। तो बस अब इसे हम अच्छे से भुनेंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो यहाँ पर थोड़ी ग्रेवी हमारी पक चुकी है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि वो अच्छे से पक जाएगी और जो भी तरी होगी ना तो वो ऊपर आ जाएगी। तो बस पाँच मिनट के लिए मैं इसे और पका लूँगी। उसके बाद में इसमें गट्टे डालूँगी। तो जब तक मैं ये ग्रेवी पक रही है, ये देख लीजिए तेल ऊपर आ गया है ना, जो भी तरी होती है ना ऊपर आ गई है। तो हमारी जो ग्रेवी है अच्छे से पक चुकी है। तो मैंने गट्टे भी काट के रख लिए हैं। तो ये देख लीजिए एकदम पतले पतले काटे हैं मैंने ताकि आ, मतलब मसाला अच्छा इसमें भर जाएगा गट्टे में। और अभी मैं मसाले में ही जो भी ग्रेवी है ना उसमें गट्टे डालकर दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही भूनूंगी मसाले में।
तो ये अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं इसमें पानी ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैं एक गिलास के करीब पानी डाल रही हूँ और ये वही पानी है जिसमें मैंने गट्टे को अच्छे से उबाले थे ना, तो मैंने वो पानी नहीं फेंका था, वही पानी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। इसका टेस्ट भी अलग सा आता है। तो आटा भी लगा कर रख दिया है फ्रेंड्स मैंने, और बस अब उबाल आ जाएगा तो फिर उसके बाद रोटी वगैरह बना लेती हूँ। तो ये यहाँ पर उबाल आ चुका है और हमारी गट्टे की सब्ज़ी बन के तैयार है। तो बस अब मैं इसमें थोड़ा हरा धनिया डाल देती हूँ। तो यहाँ पर सब्ज़ी बन गई है और मैं रोटी भी बना लेती हूँ। तो अभी सोनू को खाना दे देती हूँ, उसे भूख लग रही थी। तो अभी पीहू के पापा घर पे नहीं है, बस अभी हम दोनों ही है। और पीहू तो दादी के यहाँ गई हुई है, वो भी आने वाली है, दोपहर तक आ जाएगी। और खाना हो गया है हम लोगों का। और ये मैंने दिवाली पे गुलाब जामुन बनाए थे, तो काफ़ी अच्छे बने थे, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बने थे हमारे गुलाब जामुन। तो बस हम वही खा रहे हैं और आप भी आ जाइए फ्रेंड्स। तो यहाँ पर भी ये देखिए, ये इंतज़ार कर रहा है। <laughs> इसी वजह से मेरे ना vlog नहीं आ पा रहे थे, क्योंकि एक तो घर की सफाई करनी थी, फिर बनाने में टाइम, मतलब बिल्कुल टाइम नहीं मिला था मुझे vlog व्लॉगिंग <laughs> करने का, ना कोई रेसिपी वगैरह मैंने डाली, कुछ भी नहीं मैं कर पाई थी। क्योंकि फिर जब वीडियो बनाने के लिए लगो ना तो एक जने होना चाहिए, लेकिन फिर सब अपने अपने कामों में लगे हुए थे, इस वजह से मेरी कोई सी भी दिवाली की रेसिपी की वीडियो नहीं आ पाई फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स खाना वगैरह हो गया है और अभी गैस भी ख़त्म हो गई थी, तो जैसे तैसे अभी रोटी तो मैंने बना ली है। पीयू के पापा को भी बोल दिया है कि गैस ख़त्म हो गई है, तो देखते हैं अभी का तो हो गया है। और अभी खाना होने के बाद अभी बर्तन वगैरह मैं नहीं साफ़ करूँगी, शाम को ही करूँगी। तो देख लीजिए बर्तन तो रखे हुए हैं मेरे, तो देर से ही साफ़ करती हूँ मैं। अभी मुझे आ रही है नींद और मैं जाऊँगी अब थोड़ी देर सोने के लिए।
और थकान तो खैर हो ही जाती है, सुबह से शाम हो जाती है काम करते करते। तो अभी मुझे सुबह मैं जल्दी भी उठ गई थी तो मुझे आ रही है नींद, तो मैं जाकर सो रही हूँ और मैं आपसे मिलती हूँ <laughs> सोने के बाद, यानी शाम के टाइम। धूप आ रही है थोड़ी, तो मैं आपसे मिलती हूँ शाम को। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा, कहीं जाना नहीं है आपको। तो फ्रेंड्स मैं आ गई, मैं यहाँ पर बाहर बैठी हुई हूँ और ये है ग्रेसी, क्योंकि दीदी गई हुई है बाहर तो ग्रेसी को मेरे पास छोड़ के गई है। और ये हमेशा है ना हमसे चिपकी हुई रहती है, कोई ना कोई इसको चाहिए इसके पास। तो देखिए मैं बैठी ना आकर तो मेरे पास आकर बैठी हुई है। और मैं सोने के लिए तो गई थी लेकिन सो नहीं पाई, क्योंकि ये लोग है ना इतने भौंकते हैं, इतने परेशान करते हैं कि सोना वोना कुछ नहीं हो पाता है। तो बस अभी मैं जाकर बर्तन वगैरह साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि अभी शाम भी हो रही है और पीहू भी आ चुकी है और यहाँ पर सोनू पढ़ाई कर रहा है। तो ये देख लीजिए आकर सो गई थी पीहू, तो मैं इसे उठाती हूँ। अभी छः बजने वाले हैं और मैं मांज लेती हूँ बर्तन, क्योंकि काफ़ी बर्तन हो रहे हैं। फिर मुझे खाने की भी तैयारी करनी है शाम के, और आपको पता ही है गैस तो ख़त्म हो चुकी है। तो मुझे ये तो अभी मैं बर्तन साफ़ कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स बर्तन भी मैंने साफ़ कर दिए हैं। तो अब बस मुझे तो बर्तन साफ़ हो गए हैं और बस अब मुझे शाम का खाना बनाना है, तो उसी की तैयारी करती हूँ। लेकिन पहले पीहू को उठा देती हूँ मैं। पीहू ए बेटा उठो, चलो उठो, उठो बेटा उठो, चलो शाम हो गई, चलो उठो, अंधेरा हो रहा है, जल्दी खड़े हो जाओ, जल्दी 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 खड़े हो जाओ। पीहू
कौन है?
खड़े हो जाओ, कोई भी नहीं है, अंधेरा हो रहा है, शाम को भी सो, सोते रहोगे क्या? खड़े हो। फ्रेंड्स मैं यहीं पर अपना vlog एंड कर रही हूँ और आज का vlog आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताइएगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो हम अगले vlog में मिलेंगे, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।